पर आज आप देखने वाले हो 1973 में आई ब्रिटिश और अन्थॉल्जी फिल्म दे वाल्ट अफ हॉरर इसे टेल्स फ्रॉम दे क्रिप्ट 2 और फर्दर टेल्स फ्रॉम दे क्रिप्ट के नाम से भी जाना जाता है यह भी EC कॉमिक्स पर बेज़्ड है जिनमें हॉरर के साथ समझेंगे और रैंडमे मैं आपको बताऊंगा कि हर एक स्टोरी से हमें क्या सीख मिलती है साथ इस मूवी से जुड़े कुछ इंटरस्टिंग फैक्स भी बताऊंगा और इन क्लासिक होरर इंथॉल्जिस के बारे में थोड़ी और डिटेल दूँगा तो उब जादा देर जिलती से स्टोरी श्टाट करते हैं मूवी स्टार्ट हो थिया लंडन के एक मॉडरन ऑफिस में जहां एक एक करके 5 लोग एक लिफ्ट में चड़ जाते हैं वो लिफ्ट उन्हें सब बेस्मेंट में ले जाती है लेगिन उन में से किसी ने भी उसका कोई बटन प्रेस नहीं किया था लिफ्ट का दरवाजा खुलता है और वो देखते हैं कि वो एक आलिशान रूम था बिल्कुल किसी जेंटलमेंस क्लब की तरह वहाँ पर पांच चेर्स थी जो के इनी पांच जेंटलमेंस के लिए थी वो देखते हैं कि उस लिफ्ट को वापस बुलाने के लिए वहाँ कोई बटन नहीं था और ना ही वहाँ कोई दूसरा एक्जिट था अब वो उस रूम में फसी चुके थे तो वो उसका अच्छे से फायदा उठाने लगते हैं बातो बातो में उनकी कनवर्सेशन सपनों पर पहुँच जाती है और उन सभी को रोज एक ही नाइट मेर आता था बारी बारी से वो सब अपना अपना नाइट मेर बताने लगते हैं सबसे पहले बारी आती है है हैरल की और इसके नाइट मेर का नाम है Midnight Mass हैरल दुनिया के सामने तो एक जेंटलमन है लेगि नसल में वो इसका विलकुल उल्टा है उसने किसी लड़की को ट्रैक करने के लिए एक जासुस को हायर किया हुआ है और वो उस लड़की का पता लगा लेता है वो हैरल को उसका एडरस बताता है जिसके बदले में हैरल उसे पैसे देता है लेकिन जैसे ही वो जासुस जाने लगता है हेरल अपनी बैल से उसका गला घोट कर उसे मार देता है और उसके पैसे उसे वापस मिल जाते है इसके बाद वो उसी आडरस पर जाता है जो कि एक दूरदरास टाउन में था उस टाउन में पहुंचते पहुंचते उसे रात हो जाती है वो कुछ खाने के लिए एक restaurant में जाने लगता है तब इसके सामने एक आदमी आ जाता है वो उसे कहता है कि अंदेरा होने से पहले वो किसी घर में चला जाए हैरल उसकी बातों गण सुना करके उस restaurant में जाता है वो देखता है कि restaurant में सिरफ दो ही लोग बैठे थे वो बेटर को order देता है लेकिन वेटर कहता है कि वो restaurant बंद कर रहे है हरल कहता है कि अभी तो सिरफ 7 बजे हैं और अभी तो dinner time शुरू ही हुआ है वेटर कहता है कि हम अंदेरा होने से पहले restaurant बंद कर देते हैं क्योंकि अंदेरे में वो आते हैं इतना कहा कर वो चला जाता है और हैरलूस से सवाल पूछता रह जाता है। वो देखता है कि वो दो लोग भी वहां से जा चुके थे, इसलिए वो भी चल देता है। और उसके बाहर निकलते ही वो रेस्टोरेंट बंद कर देते हैं। वो उसी एडरस पर जाता है और यहां में पतर चलता है कि जिस लडगी को वो ट्रैक कर रहा था, वो उसकी झैट डॉना है। वो उससे पूछते है कि वो उसे ढूंदते हुए यहां क्यू आया है। हेरल्ड उसे बताता है कि चार हफते पहले उनके डैड की देथ हो गई थी और डॉना उनकी फेवरिट थी इसलिए वो अपनी पूरी प्रोपर्टी उसी के नाम कर गए है और अब वो ही सारी जायदात की मालिक है तब तक जद तक के वो जिन्दा है और हेरल्ड यही मेक्शोर करने आथा कि वो जिन्दा ना बचे वो एक नाइफ से स्टैब करके उसे मार देता है अब पूरी प्रोपर्टी का मालिक वो बन चुका था वो जल्दी से वहां से निकल जाता है वापस जाते हुए वो देखता है कि वो रेस्टोरेन खुला हुआ था और उसमें लोग भी जा रहे थे हैरल को समझ नहीं आता कि उसे ही क्यों बाहर निकाला गया वो दोबारा उस रेस्टोरेन में जाता है और देखता है कि वो पूरी तरह से भरा हुआ था सिर्फ एकी टेबल खाली था जिस पे वो बैठ जाता है वेटर उसके पास आता है और वो देखता है कि वह भी बहुत तजीब था वेटर उसे पूछता है कि में कोर्स में उसे क्लोट्स कैसे चाहिए हैरल कहता है कि कौन से क्लोट्स तब वेटर उसे बताता है कि बलड क्लोट्स और ये सुनते ही उसका सारा सूप बाहर निकल जाता है वो जल्दी से उट कर जाने लगता है लेगिन डॉना उसके सामने आती है उसे अपने आखों पर यकीन नहीं हो रहा था वो सब हैरल को पकड़ लेते हैं और यहां में पता चलता है कि वो सब वैमपार्स हैं और डॉना भी उनी में से एक है अब कितने दुख की बात है कि वो डॉना को मारने आए था लेकिन वो तो पहले से ही अमर है हैरल को अंदाजा भी नहीं था कि वो वैमपार्स टाउन में फस चुका है वो सब उसे उल्टा लटका कर उसका खून निकाल कर पीने लगते हैं और उसकी बाड़ी में से खून की आखरी बूंद भी निकाल लेते हैं ऐसे हैल का नाइटमेर खतम होता है अब उसका नाइटमेर जानने के बाद वो सब उससे पूछते हैं क्या उसकी सच में कोई बहन है जवाब में हैलल उन्हें मना कर देता है इसके बाद बारी आती है आर्थर की और उसके नाइटमेर का नाम है The Need Job आर्थर एक बिजनसमेन है और पूरी जिन्दगी में उसने धेर सारा पैसा कमाया है लेकिन उसने अभी तक शादी नहीं की और फाइनली वो एलेनोर नाम के लड़की से शादी करने वाला है जो के उम्र में उससे थोड़ी छोटी है और वो शादी के लिए इसलिए राजी हो गई क्योंकि उसके डैड की तबियत बहुत खराब है और आर्थर उनकी मदद करेगा प्लस आर्थर की इमेज एक जेंटलमेन वाली है वो एलेनोर से शादी कर लेता है और धीरे धीरे एलेनोर को पता चलता है कि वो सफाई से अब्सेस्ट है उसे हर चीज नीट एंड क्लीन चाहिए अगर उसके घर में से एक भी चीज जरा से भी इधर उधर हो जाती तो वो एलेनोर को सुनाने लगता यानि के उसने शादी तो कर ली लेकिन उसे अपने घर में किसी दूसरे इंसान की जरूरत नहीं थी इससे उसकी परफेक्शन खतम हो रही थी क्योंकि एलेनोर एक अच्छी हाउसकीपर नहीं थी फिर भी वो अपना बैस दे रही थी ये देखते हुए एक दिन आर्थर उसके लिए डिनर बनाता है लेकिन डिनर बनाते हुए वो जो भी चीज ढूंडता है वो उसे नहीं मिलती जिससे उसे फिर से अलेनोर पर गुस्सा आ जाता है वो उसे अच्छा कासा लेक्चर देता है और फिर से घर के रूल्स उसके दिमाग में डालता है अब यहाँ एलेनोर भी बहुत दुखी हो चुकी थी क्यूंकि वो उसे वाइफ की तरह नई बलके मेड से भी बत्तर ट्रीट कर रहा था फिर भी वो अपना बैस ट्राइ करती है और रात बर जाग कर उसके किचन का सारा समान बिलकुल परफेक्टली रखती है जिसे देख कर वो फाइनली इंप्रेस हो जाता है वो ब्रेकफास करके चला जाता है और कहता है कि वो शाम को 6 बजे आ जाएगा उसके पीछह अलन और घर में वैसे रहती है जैसे के वो रहना चाती है लेगिन उसके सामने उसे एक चीज इधर से उदर रखने की भी आज़ादी नहीं है जैसे ही 6 बजने वाले होते हैं वो सारी चीजों को उनकी जगा पर रखने लगती है लेकिन जल्दी जल्दी में उसका काम बढ़ता जाता है 6 बज नहीं वाले थे लेकिन उसका काम अभी तक पूरा नहीं हुआ था और जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ रहा था उसकी धड़कने भी बढ़ रही थी क्योंकि अगर आर्थर के आने से पहले सब कुछ पर फैक्ट नहीं हुआ तो वो फिर से उसके उपर चिलाएगा उसके दिमाग में यही सब चल रहा था और वो काम भी किये जा रही थी जिस वज़े से उसका काम और जादा बढ़ रहा था उसके हाथ लगने से एक पेंटिंग नीचे गिर जाती है और उसके कील भी निकल जाती है वो जल्दी से बेसमेंड में जाती है कील और हतोडा लेने और जल्दी जल्दी में वो आर्थर की वरक्शॉप को भी पूरी तरह बरबाद कर देती है और तभी आर्थर भी माँ पहुँच जाता है ये सब देखकर वो से फिर से सुनाने लगता है और कहता है कि क्या तुम कोई भी काम नीटली नहीं कर सकती आर्थर की कॉंस्टेन नैगिंग और चिलाने से आखिरकार एलनौर पागल हो जाती है और वो हतोड़ा सीधा उसके सर में गुसा देती है लेकिन यहां उसका नैटमेर खतम नहीं होता एलनौर उसे नीटनेस दिखाती है वो उसके एक एक बाड़ी पाट को बड़ी सफाय से अलग करके अलग-अलग जार में रखती है आर्थर का नैटमेर सुनकर उन सबके भी होश उड़ जाते है अब बारियात है सेबेस्टियन की और उसके नैटमेर का नाम है दिस्ट्रिक विल किल यू सेबेस्टियन एक जादुगर है और वेकेशन पर वो अपनी वाइफ इनीस के साथ इंडिया जाता है वो दोनों कुछ नैटरिक्स की तलाश में इंडिया आये थे उन्हें एक जादुगर मिलता है जो के स्ट्रीट पर अपना मैजिक दिखा रहा था उसका मैजिक देखकर लोग बहुत खुश थे लेकिन सबेस्टियन उसके सारे सीक्रेट्स रिवील कर देता है जिससे उसका सारा खेल चौपट हो जाता है वो खुद मैजिशन था फिर भी उसने अपने कोर्डस फॉलो नहीं किये और मैं आपको बता दूँ कि a life without a code is a life wasted अगले दिन वो फिर से वही पर जाता है और वो उस जादुगर की एसिस्टन को देखता है जोके बीन बजाकर टोकरी में से एक रस्सी निकाल रही थी और रस्सी निकाल कर वो उसके उपर चड़के भी दिखाती है ये इंडिया की इतनी एंशेंट ट्रिक है कि एसे वर्ट्स ग्रेटेस इल्यूशन भी का जाता है सबैस्टन फिर से ओर स्मार्ट बनता है और वो उसका भांडा फोडने की कोशिश करता है लेकिन उसके हाथ कुछ नहीं लगता और आखिर में ठकार कर वो उस लड़की से उस ट्रिक का रास पूछता है वो कहती है कि ये कोई ट्रिक नहीं है उस रसी में जादू है सबैस्टन उससे उस रसी का प्राइस पूछता है वो लड़की कहती है कि ये सेल के लिए नहीं है ये उसके खांदान में पीड़ी दर पीड़ी आगे बढ़ती जा रही है वो उसे बहुत सारा पैसा उफर करता है लेकिन वो उसे साफ मना कर देती है तब उसे महां से जाना पड़ता है वो घर जाकर इनस को ये सब बताता है और उसकी एगो हर्ट हो चुकी थी इसलिए उसे कुछ ना कुछ तो करना था अगले दिन वो फिर से उस लड़की के पास जाता है और बेचारा बन कर कहता है कि उसकी वाइफ बीमार है और वो ये मैजिक देखना चाती है वो लड़की उसकी बातों में आ जाती है और उसकी वाइफ के लिए वो उसके साथ चल देती है उनके रूम पर पहुँचकर वो अपना मैजिक शुरू करती है और सबैस्टियन रूम का दर्वाजा लॉक कर देता है जैसे ही वो रस्षी उपर तक पहुँच जाती है वो तलवार से उस लड़की को मार देता है उसके मरते ही वो रस्षी भी वापस टोकरी में चली जाती है वो दोनों जल्दी से उसके लाश को एक अलमारी में बंद कर देते हैं और खुद उस मैजिक ट्रिक को फिगर आउट करने लगते हैं उन्हें पता चलता है कि मैजिक उस बीन में है उसे बजाने पर ही वो रस्षी बाहर निकलती है लेकिन वो बिल्कुल गलत थे उन्हें उनकी पर फैक्ट मैजिक ट्रिक मिल चुकी थी जिसके लिए वो इंडिया आये थे इनस उस रस्षी पर चड़ती है लेकिन जैसे ही वो उपर पहुंचती है वो चिलाने लगती है मानों से कोई दिख रहा हो और अचानक वो गायब हो जाती है उसके कायब होने के बाद सीलिंग पर खून चप जाता है सेबैस्टेन जल्दी से मां से भागने लगता है लेकिन वो रस्षी उसे भागने नहीं देती वो उसकी गर्दन पर लिपट जाती है और ये सब उस लड़की की लाश भी देख रही थी लेकिन हम देखते हैं कि उस रस्षी ने सेबैस्टेन को फासी पे लटका रखा था और इसे कंट्रोल कर रही थी वो ही लड़की जो के उस जादुगर के पास बैटी थी और ये था सेबैस्टेन का नाइट मेर उसकी शकल देखकर वो सब कहते हैं कि क्या तुमने कोई भूत देख लिया और यहां में जवाब मिल जाता है कि जो लड़की जादुगर के पास बैटी थी वो भूत थी इस कॉंसेप्ट को मैं आपको ज़्यादा डिटेल में नहीं समझा सकता क्योंग यह वीडियो फिट चालिसमेंट से कम नहीं होगी अभी आप सिर्फ इतना जान लो कि इंशेंट इंडिया का मैजिक सिर्फ इल्यूजन नहीं होता था उसवाद जादुगरों के पास सच में बूत प्रेत होते थे तब ही उनसे आम लोग बहुत ज़्यादा डरते थे इसके बाद वारिया थी है मेटलेंड की और उसके नर्डमेर का नाम है बारगेनिन देथ मेटलेंड ने बहुत चलाकी दिखाई और उसने अपने दोस्त एलेक के साथ मिलकर एक स्कैम प्लैन किया उसका प्लैन ये था कि वो एक कैमिकल अपने अंदर इंजेक्ट करेगा जो उसके मेटाबोलिजम को बहुत ज़्यादा स्लो कर देगा और कोई भी डॉक्टर उसे डैडी समझेगा और जैसे उसका देथ सर्टिफिकेट बन जाएगा वो इंशोरेंस का पैसा लेकर कहीं दूर चले जाएंगे एलेक्स का काम ये था कि वो देश सर्टिफिकेट लाने के बाद मेटलैन को उसकी कबर से बाहर निकालेगा और वो दोनों पूरी जिंदगी एश करेंगे प्लैन के मताबिक वो उस केमिकल को अपने अंदर इंजेक्ट कर लेता है और चैन की नीन सो जाता है अब ये उसका परफेक्ट प्लैन था लेगिनिस में कुछ गड़बड होने वाली थी क्योंकि उसके पडोस में टॉम एंजरी नाम के दो लड़के रहते थे जो के बायलोजी पड़ रहे थे और अपनी स्टडीस के लिए उन्हें एक रियल बाड़ी पर प्रैक्टिस करनी थी और अगली सुभा जब मेटलेंड डैड मिलता है तो उनकी बाड़ी की तलाच भी पूरी हो जाती है वो रात को उसकी कबर पर जाते हैं और एक ग्रेव डिगर को पैसे देते हैं जिसके बल्दे में वोने मेटलेंड की लाश देगा वो उसकी कबर खोदने लगता है और मेटलेंड सोचता है कि एलेक्स उसे निकालने आ गया है लेकिन एलेक्स तो उसे दोका देकर शहर से जा रहा था और किसमत से वो उसी कबरिस्तान के आगे से गुजरता है तब भी वो उसकी कबर खोद कर उसे बहार निकाल लेते हैं और से जिन्दा देखकर वो दोनों सोचते हैं कि वो कोई भूत है वो दोने जल्दी से महां से भागते हैं और Alex की कार के सामने आ जाते हैं उन्हें बचाने के चक्कर में Alex की कार क्रैश हो जाती है और वो मर जाता है वो गरेव डिगर उन्हें आवाज लगाता है उन्होंने उससे मेटलेंड की लाश मागी थी और वो उन्हें लाश दे देता है उन सब को समझ नहीं आ रहा था कि वो मेटलेंड के ड्रीम पर हसे या उसके लिए बुरा फील करें अब बचा था मूर और उसके नेडमेर का नाम है ड्रॉन एन क्वार्टर्ड मूर एक पेंटर है और अब भी वो एक आईलेंड पर है उसे पदा चलता है कि उसकी पेंटिंग जोके डिल्टेंट और गैसकिल ने उसे बहुत कम प्राइस पर खरीदी थी आर्ट क्रिटिक फ्रेंटन के साथ मिलकर उन्होंने उसे बहुत हाई प्राइस पर बेचा है मूर को बहुत बुरा लगता है क्योंकि उन्होंने उसके साथ धोका किया वो एक वूडू प्रीस्ट के पास जाकर उसे मदद मांगता है वो प्रीस्ट उसका हाग खौलते हुए पानी में डलवाता है जो के उसे बिलकुल भी गरम नहीं लगता और इसके बाद वो उसे वापस भेज देता है वापस आकर भी वो बहुत परेशान था क्योंकि उसकी प्राबलम का हल नहीं निकला था वो अपने सामने रखे वेस की एक ड्राइंग बनाता है जो के उसे कुछ खास पसंद नहीं आती इसलिए वो उसे फाड कर फेक देता है और जैसे ही वो उसे फेकता है वैसे उस वेस के भी तुकड़े हो जाते है उसे यकीन नहीं आता के ये कैसे हुआ वो फिर से ट्राइ करता है इस बार वो सामने पड़े ब्रैड की ड्राइंग बनाता है और उसे हलकासा इरेज कर देता है तब ये चूहा आता है और उस ब्रैड को तना ही खा कर चला जाता है अब वो इसे खुद पर ट्राइ करता है वो अपने पोर्ट्रेट पर एक हलकासा रेड मार्क बना देता है लेकिन उसके साथ कुछ नहीं होता वो सोचता है कि ये इनसान उपर काम नहीं करता और धक हार कर वो सो जाता है राद को चानक उसे बेचैनी होने लगती है और वो अपने बैट से नीचे गिर जाता है वो सीधा उसे टूटे हुए वास पर गिरता है जिससे उसके फेस पर वैसा ही कट लग जाता है जैसा कि उसने अपने पोर्ट्रेट पर लगाया था अब उसे उसकी प्राबलों का सलूशन मिल चुका था वो अपने उस पोर्ट्रेट को कम्प्लीट करता है और वापिस लंडन चला जाता है अपने पोर्ट्रेट को वो एक बड़े से वॉल्ट में रख देता है अब ये वो इसलिए कर रहा है ताकि उसका कभी कुछ न बिगड़े इसके बाद वो उन तीनों के पास जाता है जिनोंने उसके साथ धोका किया था और उन्हें वार्निंग देता है कि वो उनसे बदला लेगा उसकी बाद सुनकर वो सब हसने लगते हैं वो वापिस घर आता है और उन तीनों के पोर्ट्रेट तयार करता है सबसे पहले वो फेंटन के पास आता है जिसने उसकी पेंटिंग का जूटा रिव्यू दिया था और वो ये मेक्शोर करता है कि वो दुबारा कोई रिव्यू ना दे पाए वो उसकी आँके फोड देता है उदर फेंटन अपने घर जाता है तो उसकी वाइफ उससे लड़ने लगती है उसे फेंटन के एक्स्टा आफेर के बारे में पता चल चुका था और बदला लेने के लिए वो उसके चेहरे पर एसिट फैंक देती है जिससे उसकी आँके जल जाती है फिर मूर गैस्किल के पास जाता है जिसने उससे कह था कि उसकी पिच्चर इतनी बुरी है कि वो उसे हैंडल नहीं कर सकता वो मेक शूर करता है कि वो दो बारा कुछ भी हैंडल ना कर पाए वो उसके हाथ काट देता है उदर गैस्किल अपने ओफिस में था और वो अपने new employee को paper cut करना सिका रहा था लेकिन वो पूरी सावधानी नहीं बरतता और उसके दोनों हाथ कड़ जाते है डिल्टेंड को वो अगले दिन के लिए छोड़ देता है अगले दिन वो उसके office जाता है और से कहता है कि वो दो मिनिट में मर जाएगा उसकी बात सुनकर डिल्टेंड उसके उपर gun point कर देता है तब मूर कहता है कि वो उसे कुछ दिखाना चाता है वो उसका portrait निकालता है और उसके माथे के बीच में एक लाल सरकल बना देता है तब ही डिल्टेंड का हाथ उसके काबू में नहीं रहता और वो अपने माथे के बीचो बीच गोली माल लेता है अब मूर का बदला पूरा हो चुका था लेकिन अचानक उसका दम खुटने लगता है अगर आप इस वीडियो को द्यान से देख रहे हो तो आप समझ गए होगे कि ऐसा क्यों हो रहा है ये इसलिए हो रहा है क्योंकि उसने अपने पोर्टरेट को एक वाल्ट में बंद कर रखा है जिसमें अब आक्सीजन बची ही नहीं होगी वो जल्दी से अपने घर की दिरव भागता है और जल्दी जल्दी में वो अपनी घड़ी वहीं पर भूल जाता है घर जाकर वो जल्दी से उस वाट को खोलता है तब जाकर उसे सांस आती है वो अपने पोर्टरेट को खुले में रख देता है और तब ही उसे ध्यान आता है कि वो अपनी घड़ी मही पर भूलाया है वो अस पोर्टरेट को मही पर छोड़ कर चला जाता है और यही उसने सबसे बड़ी गलती कर दी क्योंकि एक्जैक्ट उसके ऊपर ही एक वर्कमैन एक होल्टिंग पर पेंटिंग कर रहा था और गलती से उसका थिनर नीचे गिर जाता है उदर मूर को रोड पर एक ट्रक कुचल देता है और उसका हाल बिल्कुल वैसा हो जाता है जैसा उसकी पेंटिंग का हुआ अब वो सब अपना अपना नाइट मेर बता चुके थे और सबी को वो नाइट मेर से एक दम रियल लगते थे किसी को ऐसा लगता था कि वो उनके साथ पहले हो चुका है और किसी को लगता था कि ये उनके future के लिए warning है अचानक उस lift का दर्वाजा खुलता है और उसके दूसरी तरफ एक कबरिस्तान था हैरल्ड आर्थर, मेटलेंड और मूर उस कबरिस्तान में चले जाते हैं और एक-एक करके वो सब गायब हो जाते हैं सबेस्टिन बताता है कि वो सब damn souls हैं और उन्हें हर रात वापस आकर अपने बुरे कामों के बारे में बताना पड़ता है और इस लूप में वो इटर्निटी के लिए फस चुके हैं सबेस्टिन पीछे मुड़ता है और हम देखते हैं कि वो जेंटलमेंस रूम एक क्रिप्ट बन चुका था और सबेस्टिन भी उसमें गायब हो जाता है और यहां ये मूवी एंड हो जाती है तो अब आप सब सोच रहे होंगे कि आर्थर वहां क्यों फसा है जबके फसना तो उसकी वाइफ को चाहिए था आर्थर के बुरे काम थे अपनी वाइफ की नैगिंग करना उसने एक अच्छी खासी औरत को पागल कर दिया था और उसकी मौत का कारण वो खुदी था बागी सब की तरह और इस मौवी की एक डीटेल जिस पर आप मेंसे कई सारे लोगों ने ध्यान नहीं दिया वो ये है के वो सब खुद को जेंटलमेन समझते हैं और उनके लिए रोज एक जेंटलमेन रूम भी थैयार होता है इसमें सब भी एक तरह के जेंटलमेन बैठते हैं उन सबने कपड़े भी जेंटलमेन वाले पहने हैं लेकिन most importantly उनके काम जेंटलमेन वाले नहीं थे इसलिए उनका ये हाल है अब बात कर लेते हैं के हर एक स्टोरी से हमें क्या सीख मिलती है मिडनेट में से सिधा ये मेसिज मिलता है कि लालज बुरी बला है प्रापर्टी गेलार्ज में हैरल ने अपनी सगी बैन को मारने से पहले एक बार भी नहीं सोचा और इसका अंजाम उसे भुगतना पड़ा बिल्कुल टेल्स फरम दे क्रिप्ट की and all through the house की तरह दनीर जॉब से ये सीख मिलती है कि किसी भी चीज से हस से जादा अपजयस्त नहीं होना चाहिए चाहे वो सफाई ही क्यों नहीं तो वो तुमारी सफाई का भी कारण बन सकती है दिस्ट्रिक विल्किलिए उसे भी हमें लालच वाला सबक मिलता है लेकिन इसका मेल लेसन ये है कि लाइफ में आपके कुछ कोर्स होने चाहिए दूसरे को देखकर उसका चीनने के बारे में सोचने से बहतर है कि अपना खुद का कुछ ट्राइ करो क्या पता तुम दूसरे से भी जादा अच्छा कर लो बारगे निन दैथ में दिखाये गया है कि चाला की हमेशा भारी पड़ती है लेकिन इसमें एक और लेसन भी है वो ये है कि लाइफ में कोई शॉटकट नहीं है अगर शॉटकट लेने का ट्राइ करोगे तो शॉट टाइम में ही कट हो जाओगे ड्रान अन कॉर्टर से में सीख मिलती है कि खुद को भगवान नहीं समझना चाहिए मूर के पास एक पावर आ गई जिसमें वो अंधा हो गया उसने सिर्व उसका बुरा ही यूज किया जबकि वो उसके बहुत सारे अच्छे यूज कर सकता था एक्जेंपल किसी गरीब के उपर वो कपड़े पेंट कर सकता था उसके हाथ में वो खाना पेंट कर सकता था लेगन उसके दिमाग में ये सब नहीं आया क्यूंकि वो खुद को भगवान समझने लगा था एवन उसने डिल्टेंड के ओफिस में जा कर से दो मिनिट में मारने की धमकी भी दी थी तो ये थे वो सारे morals जो हमें horror के थुरू समझाए गए और ये morals कहीं बताये नहीं जाते ये मैं खुद इन stories में से निकालता हूँ तो इसके लिए एक like तो बनता है और इन morals वाली horror anthologies को बनाये था Amicus production ने Amicus एक company है इसने 60s और 70s में बहुत सारी horror anthologies बनायी थी जो के उस टाइम पर बिल्कुल भी famous नहीं थी अब तो इनकी cult following बन चुकी है horror fans तो इनने तब भी पसंद करते थे लेकिन movies के एसाब से लोग इने पसंद नहीं करते थे एक ही movie में कई सारी stories को डाल देना लोगों को हजम नहीं होता था इसलिए ये movies कुछ खास कमाई भी नहीं कर पाती थी लेकिन horror के सारे सब जानराज में एक movie ऐसी जरूर आती है जो बागी सारी movies को famous कर देती है horror anthologies में ये काम क्या creep show ने अब क्योंकि इसके साथ जोर्जे रोमेरो और स्टीफन किंग जैसे नाम जुड़े थे इसलिए लोगों नो इसे देखा और लोगों को ये बहुत पसंद भी आई और ऐसे इसने ये पूरी गेम पलड़ दी slashers के लिए game changing movie थी हैलोवीन फिर slasher thrillers में आई scream 2004 में I saw जिसने दुनिया भर में तबाही मचा दी The Blair Witch Project, Conjuring इन सबने अपने अपने सब जाउन रास का सीनी पलर दिया और 2018 वाली हैलोवीन ने तो सबके opinions की धज्या ही उड़ा दी तो मेरे ख्याल से इस वीडियो में इतनी डेटेल काफी है अब बात करते हैं इस मूवी से जोड़े interesting facts के बारे में Donna और Harold का रोल करने वाले एक्टर्स रियल लाइफ में भी भाई बैन है ये Amicus की एकलोती ऐसी मूवी है जिसमें Peter Cushing नहीं है क्योंकि वो Amicus की ही दूसरी मूवी को shoot कर रहे थे Peter को आप Tales from the Crypt में Mr. Grimsdyke के रोल में जानते हो जो Tom and Jerry हमें इस मूवी में दिखाए गए है वो एक बहुत ही famous British TV comedy show Doctor in the House के stars थे और उसमें भी उनका same ही रोल था इस मूवी का नाम The Vault of Horror होने के बावजूद भी इसमें दिखाए गई एक भी story को The Vault of Horror कॉमिक से नहीं लिया गया The Neat Job को शौक सस्पैन स्टोरी से लिया गया है और बाकियों को Tales from the Crypt से इसलिए US में इस का नाम बदल कर Tales from the Crypt 2 रख दिया गया था और जब Maitland Chain की नीन सोने वाला था तो वो Tales from the Crypt ही पढ़ रहा था और उसके पास एक और कॉमिक भी रखी थी जो के Tales from the Crypt के कवर्स को अपना बता कर यूज करती थी पहली फिल्म की तरह इस मुवी की किसी भी story को Tales from the Crypt TV शो में रिमेक नहीं किया गया इस फिल्म को भी उसी सेट पर शूट किया गया है जहां Tales from the Crypt को किया गया था इसमें कोई Crypt की पर या Vault की पर नहीं है तो यह थे स्मूज सेट इंटरस्टिंग फैक्ट्स अगर आपको ए वीडियो और मेरे हफर्स पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक और एक कमेंट ज़रू करना कमेंट में आपको बताना है के आपकी फेवरेट स्टोरी कौन सी है मुझे तो इंडिया वाली स्टोरी बहुत पसंद आई क्योंकि उसमें कुछ मिस्टीरियस दिखाया गया है जो कि आप तब ही समझ पाओगे जब आप ज़्यादा ध्यान दोगे और ऐसी यूनीक और एर मुवीज देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को आल पर सैट कर लो ये मुवी यूट्यूब पर भी अवेलेबल है तो आप इसे राम से देख सकते हो लेटेस मुवी निउस और फैक्स जानने के लिए आप मुझे इस्टाग्राम पर भी फालो कर सकते हो लिंक आपको डिस्केशन में मिल जाएगा आई होप आपको इस वीडियो से कुछ मैसेज मिला होगा और आप अपनी लाइफ में इने इंप्लिमेंट जरूर करोगे तो मैं मिलता हूँ से अगली वीडियो में तब तक इले सबको बाई